जय हिंद साथियों। साथियों आज का जो क्लास होगा वह दसवां क्लास होगा, ठीक है। और उसमें पढ़ेंगे दसवां क्लास में, उस चैप्टर का नाम है नदियों के किनारे अवस्थित नगर, ठीक है। तो आप साथियों वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा कौन कौन सा शहर नदियों के किनारे बसे हुए हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर और देखते हैं कौन कौन सा शहर बसे गए हैं, ठीक है। तो आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। देखिए सवाल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल रहेगा इस चैप्टर से, ठीक है साथियों। तो वीडियो स्किप ना कीजिएगा। देखिए पहला सवाल, पहला सवाल है साथियों, कौन सा शहर नीली एवं सफ़ेद नील के संगम पर स्थित है? तो वह जो है साथियों शहर या नगर स्थित है वह है खारतूम। क्या है? खारतूम है, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है साथियों। दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा और आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किए हैं तो जरूर से जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है और कमेंट भी जरूर कीजिएगा। बढ़ते हैं आगे सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल है साथियों, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। सवाल है कौन सा शहर मिसिसिपी तथा मिसौरी के संग संगम पर स्थित है? मिसौरी के संगम पर स्थित है वो है सेंट लुइस, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, साथियों और इंपॉर्टेंट बात, इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप मेरे टेलीग्राम में नहीं जुड़े तो टेलीग्राम में जुड़ जाइए, क्योंकि आपको पीडीएफ का जो क्लास का जो पीडीएफ होगा वो आपको टेलीग्राम में ही मिल जाएगा, ठीक है। इसलिए आप टेलीग्राम में जुड़ जाइए, क्योंकि description में मैंने आपको टेलीग्राम का लिंक लगा दिया, वहाँ क्लिक कीजिए, आपको टेलीग्राम में जुड़ जाइए और जितना भी पीडीएफ मैंने डाला है और जितना भी क्लास आप किए हैं सबका पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। देखिए आगे नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट है कौन सा शहर दजला एवं फरात नदियों के संगम पर स्थित है? तो बसरा जो है वो स्थित है। आगे सवाल है साथियों, कौन सा शहर डिलावेयर तथा असुत कील नदियों के संगम पर स्थित है? तो फिलाडेल्फिया, क्या है? फिलाडेल्फिया है, करेक्ट। आगे सवाल है साथियों, लंदन किस नदी के किनारे स्थित है? तो थेम्स करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, पेरिस शहर किस नदी तट पर स्थित है? तो सीन नदी के तट पर स्थित है पेरिस शहर। आगे है बुडापेस्ट शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो डेन्यूब नदी के किनारे स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, रोम इटली नगर किस नदी के किनारे स्थित है? तो टाइबर नदी के किनारे स्थित है, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे सवाल है साथियों, कौन सा शहर टेम्ब्यू नदी के किनारे अवस्थित नहीं है? तो रोम जो है वो नहीं है, करेक्ट है साथियों। आगे सवाल, आगे है फ्रांस का बोर्डो बंदरगाह किस नदी के तट पर स्थित है? तो गेरून करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, सीन नदी किस नगर से होकर बहती है? इंपॉर्टेंट सवाल है साथियों कि सीन नदी होकर जो बहती है वो किस नदी से होकर बहती है? तो पेरिस के नदी से होकर बहती है, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, बहुत इंपॉर्टेंट है। सवाल है हैमबर्ग किस नदी के मुहाने पर स्थित है? तो एल्ब करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, कौन सा शहर नील नदी के किनारे बसा हुआ है? नील नदी के किनारे जो शहर बसा है साथियों वह है खार्तूम, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। सवाल कहने से पहले आपको बता दें साथियों, अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब और दोस्तों को शेयर, ठीक है, और लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिएगा और टेलीग्राम में भी जुड़ जाइएगा, ठीक है, आपसे मेरा रिक्वेस्ट है। देखिए आगे सवाल, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है साथियों। सवाल है वियना शहर किस नदी के किनारे बसा है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है और ये पूछा गया सवाल है, ठीक है साथियों, कि वियना शहर जो है किस नदी के किनारे बसा है? तो डेम्यू नदी के किनारे वियना शहर जो है डेम्यू नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है साथियों। ये जो इस चैप्टर का सवाल था सा वो पंद्रह या चौदह सवाल था, ठीक है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट था। सो कंप्लीट हो गया। कल फिर मिलेंगे नया चैप्टर में, ठीक है। और आपने मेरा पूरा वीडियो अंत तक देखा, thanks, ठीक है, और दोस्तों को शेयर किया, thanks. कल फिर नया चैप्टर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।